तू है तो मुझे फिर और जय हिंद आप सभी को, कैसे हो आप सभी लोग फ्यूचर ऑफिसर्स। और आज हम लोग करेंगे number system में मैंने आपको 25 क्वेश्चन करा दिए थे और आगे हम लोग 25 क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे क्योंकि टोटल 50 क्वेश्चन हम लोगों को सॉल्व करने हैं। और इन 50 क्वेश्चंस के लिए मैंने पहले भी आपसे बोला है, अभी भी आपसे बोल रहे हैं कि आप इतना कर लो, आपका रिवीजन हो जाएगा। वन शॉट सीरीज का फंडामेंटल अगर मैं देखूं, एम ही यही है कि आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो आप, मैं देखो कॉन्सेप्ट जब क्वेश्चन कराता हूं तो आपको कॉन्सेप्ट भी समझाता हूं और क्वेश्चन जो सॉल्व करना है वो मैं ये सिखाता हूं कि एग्जाम के हिसाब से हमें कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। अभी तक आपने जितना भी पढ़ा, जैसे भी पढ़ा, अभी बस क्या है आप अच्छे से रिवाइज कर लो, प्रैक्टिस कर लो, तो क्या है आपका सारा प्रॉब्लम क्या है खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन से ही शुरू करेंगे। अगर आप लोगों ने पहले एक से पच्चीस क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है, पहले आप वो देखो जाके, क्योंकि हम लोग इसके बाद के क्वेश्चंस आज क्या है सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो क्वेश्चंस पढ़ेंगे, क्वेश्चन पहले आप भी पढ़ोगे, खुद से कोशिश करोगे सॉल्व करने की। क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा अच्छा है जिससे मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझा पाऊँ एक ही क्वेश्चन के थ्रू। तो आप लोग ये मत समझना कि यही एग्जाम का लेवल रहने वाला है, क्योंकि मैं अभी भी आपको बता दूं कि प्रीलिम्स और चाहे इवन मेंस भी क्यों ना हो, मैथ का लेवल अब बहुत ज़्यादा नहीं रहने वाला, ठीक है। पर तैयारी हमें अपनी हमेशा अच्छी रखनी है जिससे मैथ में हम क्या है हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाएँ। हंड्रेड परसेंट स्कोर कम से कम टारगेट करके तो चले। क्वेश्चन पढ़ेंगे पहले ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन और सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। क्या बोला है, when a positive integer is divided by d, remainder पंद्रह है। When ten times of the same number is divided by d, the remainder is six. देखो पिछली वीडियो में मैंने एक टर्म आपको समझाया था, एक चीज मैंने आपको सिखाई थी कि जो नंबर के साथ, जो नंबर के साथ मैंने एक चीज आपको बोला था कि जो नंबर के साथ वही हम क्या करते हैं रिमाइंडर के साथ। ये बच, जो बच्चा समझ गया वो क्या है आराम से ऐसे रिमाइंडर के क्वेश्चन क्या है सॉल्व कर पाएगा। बोला है कि जब नंबर को डी से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर भाई पंद्रह आता है। ये जैसे नंबर है इसको हमने डिवाइड किया तो रिमाइंडर पंद्रह आया। अब बोल रहे इसी के टेन टाइम्स को अगर हम डिवाइड करें तो रिमाइंडर कितना आएगा। तो भाई अगर नंबर का टेन टाइम्स हो रहा है तो रिमाइंडर का टेन टाइम्स कर दो, तो रिमाइंडर का टेन टाइम्स हो गया वन हंड्रेड फिफ्टी।
नंबर का टेन टाइम्स किया तो हम रिमाइंडर का वन मतलब टेन टाइम्स कर देंगे। फिफ्टीन का टेन टाइम्स किया तो वन फिफ्टी हो गया। अब समझो हमसे क्या बोला है, तो शेषफल छह आता है। अब शेषफल छह आ रहा है तो डेढ़ सौ को डिवाइड करने पे शेषफल छह आ रहा है। इस बात का मतलब ये है, इस बात का मतलब ये है कि जो नंबर डिवाइड किया वो 144 को पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है। जो डी है वो 144 को पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है, तभी 150 को डिवाइड करने पे क्या है, रिमाइंडर छह बच रहा है। एक चीज और, पहली चीज तो ये हो गई कि नंबर जो है वो 144 को डिवाइड करता है, तो सारे ही नंबर, सारे ही नंबर 144 को डिवाइड करते हैं, सारे ऑप्शन अपने 144 को डिवाइड कर रहे हैं। लेकिन एक चीज समझो, यहां पे बोला है कि <clears throat> न्यूनतम संभव मान, तो हमें कम से कम बताना है, और पहले केस में रिमाइंडर 15 आ रहा था, तो मतलब यह है कि नंबर 15 से तो बड़ा होगा, और 15 से बड़ा 9 नहीं था, 15 से बड़ा 12 नहीं था, तो 15 से बड़ा केवल दो ऑप्शन थे, हमें न्यूनतम चाहिए तो मतलब 16 हमारा क्या है, सही आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, क्यों मैं कह रहा हूं, जैसे कोई चीज है, मैं कह रहा हूं कि किसी भी नंबर को डिवाइड करने पे रिमाइंडर हमारा 10 आया, इस बात का मतलब है कि नंबर 10 से तो कम से कम बड़ा होगा। ठीक है, इस चीज को पहले समझो, तो उसका हमने यूज किया, बाकी जो मैंने आपको समझाया था उसका यूज किया और हमारा आंसर आ जाएगा। इस बात का बहुत रोल है कि न्यूनतम पूछा था नहीं, 18 भी हमारा सही आंसर हो जाता। आगे बढ़ेंगे हम लोग 27 नंबर क्वेश्चन की तरफ। सॉल्व करेंगे आप लोग, ठीक है, आप लोग सॉल्व करिए खुद से। क्या बोला है, when an integer n is divided by 8 the remainder is 3। ठीक है, तो n जो नंबर है उसको अगर हम 8 से डिवाइड करते तो रिमाइंडर 3 आता। अब बोल रहा है कि सिक्स एन माइनस वन को डिवाइड करें तो क्या आएगा। अब देखो नंबर हमने क्या किया, ये तो जो नंबर के साथ किया वही रिमाइंडर के साथ कर दो। ये यहाँ पे n है ना, तो सिक्स एन माइनस थ्री, हम ये मान के चल रहे कि ये रिमाइंडर 3 हो गया, तो हमारा नंबर हो जाएगा ये 17, और 17 को 8 से डिवाइड करो, रिमाइंडर कितना बचेगा भाई साहब, 1 बचेगा। ये तो बहुत आसानी से आप बता सकते हो कि 17 को डिवाइड करेंगे 8 से तो रिमाइंडर 1 आ जाएगा। मैं आपके दिमाग में ये चीज बैठा देना चाहता हूं कि रिमाइंडर का क्वेश्चन आएगा, आप गलत नहीं करोगे। एक बात ध्यान रखनी है कि नंबर के साथ हमने जो किया है वही जो रिमाइंडर है उसके साथ कर देना है। 6 दिखा था मुझे क्वेश्चन एग्जाम में दिखता, 3 दिखा था, छत्तीस अठारह माइनस एक सत्रह, आठ से डिवाइड किया एक आंसर आ गया, बी ऑप्शन लगा दिया, आगे बढ़ गए। ठीक है, तो वो चीज आपको समझनी है। ये चीज अगर आप समझ गए तो सारी समस्या, दुविधा, कष्ट, पीड़ा सब सम <coughs> वहीं पे सॉल्व हो जाएगा।
करेंगे 28 नंबर क्वेश्चन सॉल्व। क्या बोला है, when positive number x y z are divided by 31, remainder ये बचते हैं रेस्पेक्टिवली। अब इसको डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, तो देखो नंबर्स हमारे क्या थे ये, जैसे x को डिवाइड किया तो 17 आ रहा है, y को डिवाइड किया 24 रिमाइंडर आ रहा है, z को डिवाइड किया 27 रिमाइंडर आ रहा है। तो वही चीज हमें यहां करनी है कि हम जब x को कर रहे हैं 17 आ रहे हैं तो 4x को करेंगे तो कितना आएगा रिमाइंडर, चार गुणे सत्रह, और जो नंबर रहे वही रिमाइंडर के साथ कर देंगे। Y को कर रहे थे 24 आ रहा था तो दो गुणे चौबीस, और 3 और z हम z हमें कितना दिया था 27 आ रहा था तो यहाँ 27 बस। तो ये कितना हो गया 68, ये कितना हो गया 48, तो 20 तो यहां से आ गया, 27 इंटू थ्री एटी वन हो गया। इसको अब हमें डिवाइड करना है 31 से और पूछा है कि रिमाइंडर कितना होगा। तो भाई 31 से अगर हम डिवाइड करेंगे, पूरा जोड़ लो, पहली बात तो ये 101 हो गया, तीन बार पूरा चले जाएगा तिरानबे हो जाएगा, आठ बच जाएगा। तिरानबे से आठ ज्यादा 101, मतलब 101 को जब हम 31 से डिवाइड करते तो हमारा आठ रिमाइंडर हो जाता और एट बी ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए सही था। ठीक है, अब आपको समझ आ गया होगा रिमाइंडर से जितने क्वेश्चन इस तरीके के बन सकते थे मैंने आपको करा दिए हैं। अब हम लोग यहां से एक नेक्स्ट टाइप सॉल्व करेंगे। ये टाइप भी बहुत दिक्कत करता है आपको, ये टाइप मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। क्वेश्चन दिए जाते हैं, रिमाइंडर होता है, फिर उसका कभी डिफरेंस पूछ लेगा, कभी उसका सम पूछ लेगा, तो ऐसे ये क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने का हम लोग तरीका समझते हैं। 29 नंबर क्वेश्चन, प्यार से एकदम क्वेश्चन पढ़िए कि x is the greatest number by which 2460, 2633, 2806 को डिवाइड किया, रिमाइंडर जो है हर केस में सेम है, हर केस में रिमाइंडर क्या है सेम है, then sum of the digits of x बताओ। अब समझो, वैसे मैं यही सेम क्वेश्चन आपको अभी एचसीएफ और एलसीएम वाली वीडियो में कराऊंगा आगे। यहां पे इसका कैसे सॉल्व करें तो समझाता हूं अभी आपको। देखो मैं ये कह रहा हूं, जैसे देखो 15 है और 31 है, मैं कह रहा हूं इन दोनों नंबर को मैं एक नंबर से डिवाइड करता हूं और रिमाइंडर सेम आता है, वो नंबर क्या हो सकता है। तो आप देखो मैं जैसे कह रहा हूं कि मान लो इसका डिफरेंस ले लो, इसका डिफरेंस आ गया 16, तो मैं 8 से चाहे डिवाइड करूं चाहे मैं 16 से डिवाइड करूं, चाहे मैं 4 से डिवाइड करूं, चाहे मैं 2 से डिवाइड करूं, 16 के जितने भी फैक्टर होंगे, मतलब जो हम डिफरेंस लेते हैं उस डिफरेंस से या उसके फैक्टर से अगर हम इन दोनों नंबर को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर सेम ही आएगा। आप चेक करो, 2 से मैं 15 को डिवाइड करूं, रिमाइंडर 1, रिमाइंडर 1, 8 से करोगे रिमाइंडर 7, रिमाइंडर 7, 16 से करोगे 15, रिमाइंडर 15। बस ये चीज मैं आपको सिखाना, 4 से करोगे रिमाइंडर 3, रिमाइंडर 3, ठीक है। तो इसी बात का हमें यूज करना है कि हमें नंबर से नहीं खेलना, हम उसके डिफरेंस को लेके भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, आप देखो एक चीज और मैं समझा देना चाहता हूं, वैसे मैं अभी एचसीएफ एलसीएम में आपको समझाऊंगा। जैसे 16 है और 24 है, तो 16 24 का एचसीएफ आपको पता होगा कि क्या होगा, तो एचसीएफ 8 हो जाएगा। तो कभी भी दो नंबर का जो एचसीएफ होता है ना, वो उन दोनों को तो डिवाइड करता है, साथ के साथ उनके डिफरेंस को भी डिवाइड करता है। ये बात आपको बस समझनी है। तो हमें यहाँ क्या है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आएगा अपने एग्जाम में, हम क्या ले लेंगे, डिफरेंस। अब डिफरेंस अगर मैं 2460 और 2633 का केवल डिफरेंस ले लूं, 2633 और 2460, तो डिफरेंस कितना आ जाएगा 3, यहां से डिफरेंस कितना आ गया 7, यहां से डिफरेंस एक, एक, एक सौ तिहत्तर। रिमाइंडर बोला इनके, तो sum of the digits of x. अब हमसे क्या पूछा है, तो एक चीज ये कंफर्म अभी नहीं हुआ है, क्योंकि तीन नंबर देगा तो हमें फिर तीनों के बीच का डिफरेंस चाहिए। तो 2460 2633 का ले लिया, ऐसे ही 2806 और 2633 का ले लेंगे। देख लेते ये कितना बच रहा है, ये 3, ये 7, ये 1। अब कंफर्म हो गया। मान लो क्या हो कि डिफरेंस क्या है, सेम नहीं आ रहा है, तो हम और आगे फिर डिफरेंस लेंगे या उन डिफरेंस का फैक्टर ले लेंगे, ठीक है। अब समझो 173 हमें कंफर्म हो गया कि 173 ही वही नंबर है जो हम इन तीनों को डिवाइड करेंगे और सेम रिमाइंडर बचेगा। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐड कर दो, क्योंकि हमसे पूछा था कि सम ऑफ डिजिट्स, तो 7 3 10 और 1, तो कितना हो गया 11, और 11 हमारा क्या है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता है, ठीक है। परेशान मत हो, अभी आगे के क्वेश्चन से और क्लियर होगा, ठीक है। कैसे क्लियर होगा, जैसे ये क्वेश्चन आप पढ़ो, क्या बोला कि जब अड़सठ सौ बानवे, इकहत्तर सौ पांच, पचहत्तर सौ इकतीस, इनको बड़ी से बड़ी संख्या x से विभाजित किया जाता है तो प्रत्येक स्थिति में शेषफल y होता है, तो x माइनस वाई बताओ। अब देखो बहुत ध्यान से समझो, अड़सठ सौ बानवे और क्या है इकहत्तर सौ पांच, और तीसरा नंबर हमारा है पचहत्तर सौ इकतीस, सेवन फाइव थ्री वन। बोला है कि इनको एक नंबर x है, उससे डिवाइड करते हैं तो हर केस में रिमाइंडर y आता है, तो x और y का डिफरेंस, ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है आपके एग्जाम में। तो अब हम यहां क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि इन नंबर का डिफरेंस ले लेंगे। अभी हमने जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में किया था, डिफरेंस ले लेंगे इन दोनों के बीच का। जैसे अगर हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस ले, इधर से 105, 108, 213, ठीक है। आगे इधर लेंगे डिफरेंस तो कितना आएगा, इधर डिफरेंस लेंगे तो देखो 6, 2 और 4, 6, 2 और 4, ठीक है, 426। अब देखो यही चीज मैं आपको समझा रहा था कि पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था, हमारा डिफरेंस सेम आ गया था तो वही हमारा नंबर हो गया था। आगे वाले क्वेश्चन में क्या है, डिफरेंस सेम नहीं आया, तो हमें कम से कम ही लेना है, क्योंकि हमें कोशिश करनी है कि डिफरेंस तीनों, मतलब वो नंबर लेना है जो तीनों को डिवाइड करे और रिमाइंडर सेम आए। तो तभी होगा जब वो इन दोनों का क्या होगा, फैक्टर होगा। अब इन दोनों का फैक्टर कहो या फिर क्या है, 213 वो नंबर है जो इसको भी डिवाइड कर रहा है, इसको भी डिवाइड कर रहा है। 213 वो नंबर है, मतलब x वो है 213, तो x अगर 213 है तो हमारा y कितना होगा, चेक कर लेंगे। किसी भी नंबर पे आप चेक कर लो, कंफर्म है कि रिमाइंडर जो होगा वो सेम ही रहेगा, तो हम चेक कर लेंगे। अब अड़सठ सौ बानवे है, 213 से अगर हम डिवाइड करें तो कितना हमारा रिमाइंडर आएगा, तो पहले कितने बार, छह सौ उनतालीस बार चला जाएगा, 50 बच जाएगा, दो, पाँच सौ दो, दो बार जाएगा 426, कितना बच रहा है, तो यहां से बच जाएगा आपका 6 और यहां से 7, तो y हमारा 76 है, मतलब रिमाइंडर 76 है और नंबर हमारा 213 है। हमसे डिफरेंस पूछा है तो 213 और 76 का डिफरेंस, 3 और 6 यूनिट डिजिट भी चेक कर ले, 7 आएगा, दो ऑप्शन है अपने पास, चेक ही कर लेते तो ये 7 हो जाता, ये 3 हो जाता, 137 मतलब बी ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो हमें क्या करना है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए कि सेम रिमाइंडर बचता है तो हमें क्या करना है, डिफरेंस लेके हम सॉल्व कर लेंगे। इस क्वेश्चन से आपको और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हिंदी में थोड़ा गलत है, मैं आपको समझा देता हूं। ये तीन नंबर है, प्रत्येक को एक अधिकतम संख्या से विभाजित किया है जो एक से बड़ी है, तो आर शेष बचता है हर केस में। अब हमसे पूछ लिया कि वो नंबर और शेषफल का सम बताओ, तो डी प्लस आर हम सॉल्व कर लेंगे। क्या करेंगे, एक बार इन दोनों का डिफरेंस, एक बार इन दोनों का डिफरेंस। और ये तो श्योर ही है, ये तो श्योर ही है कि नंबर जो आएगा डिफरेंस वो कहीं ना कहीं फैक्टर बनेगा, ठीक है, नहीं तो फिर क्वेश्चन ही नहीं बनता।
डिफरेंस ले लेते हैं यहाँ से, ये दो आ जाएगा, ये दो हो गया, ठीक है, पांच हो जाएगा, छप्पन सौ एक और सैतालीस सौ उनचास, तो ये क्या हो जाएगा, दो हो गया, यहाँ पांच हो गया और ये आठ हो जाएगा, बस आठ सौ बावन। इस केस में देख लेते हैं कितना बच रहा है। तो इस केस में अगर हम देखें तो एक हो जाएगा, नौ हो जाएगा और चार हो जाएगा और एक, चौदह सौ इक्यानवे आठ सौ बावन। तो मुझे कहीं ना कहीं देखो बावन और इक्यानवे देख के तेरह लग रहा है, तेरह लग रहा है, मतलब दो सौ तेरह का ये चार गुना लग रहा है और ये दो सौ तेरह का सात गुना लग रहा है। तो दो सौ तेरह का ये चार गुना है, ये दो सौ तेरह का सात गुना। देखो कहीं ना कहीं क्या है वो फैक्टर बनेगा। और ये सारे क्वेश्चन आए हुए, जैसे ये सीपीओ का आया हुआ क्वेश्चन है, तो आप ये मत समझो ये एग्जाम के आए हुए क्वेश्चन है, तो जो तरीके मैं बता रहा हूँ ये एग्जाम के ही लिए हैं। तो दो सौ तेरह हमारा नंबर हो गया। हमसे ये नहीं पूछा, हमसे पूछा है कि दो सौ तेरह से डिवाइड करेंगे तो शेष जो बच रहा है, तो दो सौ तेरह और शेष जो निकलेगा उसका सम हमारा क्या है, आंसर हो जाएगा। तो दो सौ तेरह से ये अगर मैं देखूं तो चार सौ छब्बीस हो जाता, तो बच कितना जाता, चवालीस, चार अड़तालीस, फिर से चार सौ छब्बीस, तो यहां से तीन आ जाता, ये छह आ जाता। तो तिरसठ और दो सौ तेरह, तिरसठ और दो सौ तेरह हो जाता दो सौ छिहत्तर। दो सौ छिहत्तर हमारा ए ऑप्शन था, ए ऑप्शन हम लगा देते और हमारा सही हो जाता। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन को हम डिफरेंस से कर लेंगे। आगे बढ़ेंगे हम लोग अब कुछ और क्वेश्चन जो बनते हैं यूनिट डिजिट के अभी क्वेश्चन में सारे क्वेश्चन अभी आपको आज ही सॉल्व करा दूंगा। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ें और खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। क्या दिया है क्वेश्चन कि sum of the digit of two digit number, वो एक बटा सात है नंबर का, और unit digit is four less than, देखो ठीक है, if the number obtained on reversing its digit, उसको सात से, तो इस बात का तो बाद में देखेंगे, करना क्या है ये तो बाद में देखेंगे, पहले हम ये देखते हैं कि हमें दिया क्या है। Sum of the digit of a two digit number जो है वो एक बटा सात है नंबर का। इस बात का क्या मतलब, जैसे मान लो नंबर क्या है ना चौदह है, तो उसका एक बटा सात कितना हुआ दो, और कह रहा है वो जो आएगा ना वो इस नंबर के सम के इक्वल होगा। जैसे चौदह के डिजिट का सम पांच है जो कि इसके इक्वल नहीं है, पर वो नंबर जो होगा वो क्या है उस केस में ये बात सही होगी। अच्छा एक चीज मैं ये कह रहा हूं कि ऐसे क्वेश्चन को एक तो एक्स मान के करो सॉल्व, कि एक्स ले लो नंबर और उसके डिजिट मतलब फिर ऐसे टेन एक्स प्लस वाई करके करो। मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, उससे क्या होगा कि जैसे नंबर बोल रहा है एक बटे सात है जो अंकों का योग है, तो जो नंबर होगा वो सात का मल्टीपल तो होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता कि सात का मल्टीपल ना हो। तो हमें बस नंबर चेक करते जाना है कि सात के मल्टीपल जो जो नंबर हैं या सात के टेबल में जो नंबर आते हैं उनके इकाई और दहाई के अंक में जिसमें भी जिसमें भी चार का डिफरेंस होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप चेक करो, सात का टेबल देखो, ऐसे ही मैं कह रहा हूँ, चौदह है, फोर्टीन, डिफरेंस तीन है, गलत हो गया। ट्वेंटी वन है, थर्टी फाइव है, नहीं होगा। फोर्टी नाइन नहीं होगा, उसके बाद फोर्टी टू नहीं होगा, फिफ्टी सिक्स नहीं होगा, सिक्सटी थ्री नहीं होगा, एट्टी फोर, फोर डिफरेंस। तो एट्टी फोर जो नंबर है ये क्या है, सात से डिविजिबल है, कितने बार, बारह, और एट्टी फोर के डिजिट का सम भी कितना है, बारह। तो मतलब ये बात तो हमारी सही हो गई। तो हमें हिंट एंड ट्रायल लगा लेना ऐसे क्वेश्चन में। एक और क्वेश्चन ऐसा ही आया था, ठीक है। अब ये देखो आप सीजीएल का आया हुआ क्वेश्चन है, हम क्या करें अब देखो, अब हमें पता चल गया कि नंबर तो 84 है। अब हमसे क्या बोला था कि number obtained on reversing its digit, तो चौरासी के डिजिट को रिवर्स करो। रिवर्स अगर हम करें तो क्या होगा, 84 को रिवर्स करो 48, और फिर सात से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आएगा, तो 42 बार पूरा गया या उनचास से एक कम है तो छह हमारा क्या है, रिमाइंडर हो जाता, और छह हमारा डी ऑप्शन दिया हुआ था, ठीक है, सिक्स हमारा डी ऑप्शन में क्या है, दिया था। ओके, और ऐसे ही क्वेश्चन है, एक आधा और रिमाइंडर का क्वेश्चन है, जैसे ये मैंने शॉर्ट्स में कराया था आपको, <coughs> जिन लोगों ने देखा होगा वो तुरंत बोलेंगे भैया इसका आंसर 76 होगा। कुछ नहीं है, बहुत नॉर्मल सी चीज है। ये क्वेश्चन है, बोला इसको 78 से डिवाइड करें। कभी कभी क्या होता है, एग्जामिनर थोड़ा सा बड़ी बड़ी चीजें बना के देता है, जिससे क्या है आपको लगे थोड़ा आप डरो, है ना, माहौल बनाता है, लेकिन वो क्या है, जो पढ़े हो उससे बाहर तो कुछ आएगा नहीं। तो <coughs> जैसे हम 77 को ना 78 से जैसे डिवाइड कर रहे हैं, तो आप सबको पता है रिमाइंडर 77 हो सकता है या माइनस वन हो सकता है। तो वही चीज यहाँ पे है, इसमें जब डिवाइड करते तो माइनस वन आता रिमाइंडर, इसकी पावर 77, इसमें भी माइनस वन आता, माइनस वन है, ऑड अगर पावर है तो यहाँ पे माइनस वन ही रहने वाला, ये भी माइनस वन तो कितना हो जाता माइनस टू। अब अठहत्तर ये माइनस टू तो कितना आ जाएगा छिहत्तर, छिहत्तर मतलब सी ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता। तो मैंने इसलिए सिखाया था ये क्वेश्चन, आगे ये सी एच एस एल का क्वेश्चन है तो सीजीएल में आने का चांस बहुत ज्यादा है। ऐसा कोई भी क्वेश्चन दिखेगा तो आप कर लोगे, ठीक है। आपको बस चेक करना है कि आगे भी हो सकता था इसकी पावर ऐसे दे दे सतहत्तर की पावर तिरसठ, आगे और बढ़ा दे सतहत्तर की पावर, कुछ भी कर सकता है, कुछ भी करे, पर हमारे अगर बेसिक स्ट्रांग है तो हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अब हो सकता था यहां पे जो पावर है ना इसको इवन कर देता, अगर ये पावर इवन हो जाती तो ये प्लस का वन हो जाता, और प्लस का वन माइनस का वन फिर जीरो हो जाता, तो फिर हमारा रिमाइंडर जीरो आ जाता। तो कुछ भी मैं रटने के लिए आपको नहीं बोल रहा हूं, आपको ये समझना है कि हम क्या है <coughs> कॉन्सेप्ट समझें, जिससे क्या है कि हम एग्जाम में गलत ना करें, ठीक है। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, ये टाइप भी बनता है, ठीक है। आप अब समझ में आएगा, आप जो पढ़ते रहते हो और जो एग्जाम में आता है उसमें डिफरेंस होता है। आप लोग जो टीचर आपको पढ़ाते हैं, आप कुछ भी पढ़ते रहते हो, जैसे हम लोग भी जब प्रिपरेशन में थे तो ऐसा ही होता था, ठीक है। पर जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे तब आपको रियलाइज होगा कि एग्जाम में जो चीजें आती है वो अलग है थोड़ा सा, वो प्रैक्टिस उनकी उन्हीं की करो तभी आपको पूरे में पूरे नंबर आएंगे, ठीक है। अननेसेसरी चीजें लास्ट के तीस दिन जब बचे हैं तो कम से कम आप जीरो परसेंट क्या है गलती कर सकते हो। अभी क्या है नई चीजें ट्राई करने का समय नहीं है, अभी जितना भी पढ़ा है, इसीलिए मैं वन शॉट सीरीज लेके आया हूं कि आपने जितना भी पढ़ लिया है उसी को आप रिवाइज करो, बार बार रिवाइज करो, प्रैक्टिस करो। मैं आपको नई चीजें नहीं समझा रहा, मेरे अपने मेथड्स हैं, मैं चाहूं तो अभी आपको समझा सकता हूं, पर उससे आप कंफ्यूज हो गए। मैं आपको केवल अभी समझा रहा हूं जिससे एग्जाम आपका क्या है निकले, जो एग्जाम में अप्रोच काम आए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो ये क्वेश्चन हम लोग करते हैं सॉल्व। बारह सौ अस्सी से भिन्न होती है, दो धनात्मक संख्याएं हैं, डिफरेंस मतलब बारह सौ अस्सी है। जब बड़ी संख्या छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल सात होता है, शेषफल पचास। और बड़ी संख्या क्या, अब समझो, जैसे मैं कह रहा हूं कि एक छोटी संख्या छह है और एक बड़ी संख्या तीस है। बहुत प्यार से एक बार समझ लो, सारी दिक्कत समस्या दुविधा सब सॉल्व। छह और तीस है तो मैं कह रहा हूं छह को जब तीस को जब छह से डिवाइड करेंगे तो कितना आंसर आएगा, तो आप बोलोगे भैया पांच बार जाएगा, ठीक है। मैं कहूं इसका डिफरेंस कितना है, तो डिफरेंस चौबीस है, जो कि इस नंबर का कितना है, इस नंबर का छह गुणे चार है। तो ये चीज आप समझो कि कभी भी छोटी संख्या जो बड़ी संख्या को डिवाइड करती है पूरा पूरा, उन दोनों के बीच जो डिफरेंस होता है वो एक कम बार क्या है डिवाइड होता है। ये चीज आप समझ लो एक बार कि छह तीस को पांच बार डिवाइड करता है, लेकिन डिफरेंस को चार बार डिवाइड करेगा। क्यों? क्योंकि एक तो वो खुद हो गया ना, छह तीस को डिवाइड करता है, इसका मतलब है कि छह को हम पांच बार लिखे तो तीस मिल जाएगा, पर छह तो अपने आप में ही है, चार बार हम छह लिखते तो तीस में पहुंच जाते, ठीक है। यहां पे क्या बोला कि एक छोटा नंबर है और बड़े नंबर है, उसके बीच का डिफरेंस बारह सौ अस्सी है, लेकिन जब नंबर को डिवाइड करते हैं तो जो कोशेंट है वो सेवन आता है। अब आप बताओ कि कोशेंट सेवन आ रहा है, लेकिन डिफरेंस को वो कितने बार डिवाइड करता, सिक्स टाइम।
डिफरेंस को सिक्स टाइम डिवाइड करता। अब आप समझो रिमाइंडर हमारा पचास है तो बारह सौ अस्सी क्या है, डिफरेंस है, दो नंबर है एक्स और वाई, इनके बीच का डिफरेंस जो है वो बारह सौ अस्सी है। ये ब्रेक होगा किसमें, पूरा पूरा जो जा रहा है और रिमाइंडर बच रहा है। रिमाइंडर कितना बच रहा है, पचास, तो ये यहां कितना हो गया बारह सौ तीस। अब ये बारह सौ तीस को कितने बार डिवाइड करेगा, बारह सौ तीस को सात बार नहीं छह बार डिवाइड करेगा, क्योंकि एक बार तो वो खुद ही हो गया। तो छह से अगर डिवाइड करेगा तो ये हो गया दो सौ पांच, दो सौ पांच हो गया हमारा क्या, ये छोटा वाला नंबर। हमसे क्या पूछा था, ग्रेटर नंबर पूछा, हमसे छोटा वाला नंबर नहीं पूछा है, तो ग्रेटर नंबर हम निकाल लेंगे। बारह सौ तीस डिफरेंस है, छोटा दो सौ पांच है, तो बड़ा वाला कितना हो गया, एक मिनट, हाँ बड़ा वाला कितना हो जाएगा, तो अब देखो यहां से समझो, ये रिमाइंडर भी तो है, तो डिफरेंस बारह सौ अस्सी, छोटा वाला दो सौ पांच, तो बड़ा वाला चौदह सौ पचासी, और चौदह सौ पचासी का मतलब कौन सा, बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाता सही। ठीक है, नहीं क्लियर हुआ है, आगे बढ़ेंगे, मैं आपको पूरा क्लियर करूंगा ये कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। वन शॉट सीरीज का मतलब ही है कि वो चीजें जो इंपॉर्टेंट है अपने एग्जाम के लिए। Two positive number differ by दो सौ एक। अब मैं डायरेक्ट देखो कैसे करूंगा, डिफरेंस दो सौ एक का है, व्हेन द लार्जर नंबर को डिवाइड करेंगे छोटे नंबर से, कोशंट नाइन है, नौ बार जाता है और रिमाइंडर बचेगा इकतालीस। तो भाई पहले तो रिमाइंडर हटा दो, दो हज़ार एक में इकतालीस गया तो उन्नीस सौ साठ बचा। अब उन्नीस सौ साठ नंबर नौ बार डिवाइड कर रहे हैं, मतलब जो डिफरेंस है वो आठ बार डिवाइड होगा, तो आठ से कितने, दो बार गया, दो बार जाएगा, फिर चार बार जाएगा और फिर फाइव टाइम, दो सौ पैंतालीस, मतलब छोटा नंबर जो है वो दो सौ पैंतालीस है, तो बड़ा नंबर क्या होगा, डिफरेंस को ऐड कर देंगे दो हज़ार एक को, तो छह चार दो दो, बाईस सौ छियालीस। अब बाईस सौ छियालीस क्या है, इसके डिजिट का सम हम जोड़ देंगे, तो चार चार आठ छह चौदह, चार चार आठ छह चौदह, चौदह ऑप्शन में है डी ऑप्शन, डी ऑप्शन हमारा क्या है इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता। ठीक है, तो फोर्टीन हमारा क्या हो जाता, डी ऑप्शन सही। ठीक है, अब समझ आ रहा होगा, अगर आपको समझ आ रहा है तो अब हम आगे नेक्स्ट टाइप में बढ़ जाएंगे। ठीक है, कुछ मिसलिनियस और क्वेश्चंस है, काफी सारे, पचास क्वेश्चन है टोटल, करते हैं इन लोगों इनको सॉल्व। बारह सोलह अठारह बीस पच्चीस divide the least number x को, रिमाइंडर चार बचता है। ये एक क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको कराया है कि होता क्या है, चार पांच देखो नंबर है, वो किसी एक नंबर को डिवाइड करते हैं, जिन केस में क्या है रिमाइंडर हर केस में क्या है चार बच रहा है। तो ऐसे केस में सबसे पहले तो एलसीएम निकालेंगे। भाई एलसीएम ही तो वो नंबर होता है जो क्या है कि जितने भी सारे नंबर हैं उनसे डिवाइड होता है। तो बारह सोलह, अठारह, बीस और पच्चीस, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा नंबर हो सकता है। देखो बारह और सोलह का एलसीएम तो हो जाएगा आपका कितना, अड़तालीस। अब अड़तालीस और अड़तालीस में देखो दो तो आपका आ जाएगा, पर चार आ जाएगा, तो पांच और दे देते हैं इसको, मतलब पच्चीस से क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई। अब पच्चीस में क्या है, इसमें देखो आपका है नाइन, नाइन है तो एक तीन तो है अपने पास, एक तीन और देना पड़ेगा, ये टोटल हमारा नंबर हो जाता। तो अड़तालीस गुणे तीन एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस गुणे पच्चीस कितना हो जाएगा सौ, तो एक सौ दस ग्यारह और पच्चीस एक हो जाता, पच्चीस ग्यारह कितना छत्तीस सौ। तो I think छत्तीस सौ वो नंबर होगा जो हमारा क्या है इन सारे नंबर से क्या है डिवाइड हो रहा होगा। रिमाइंडर चार बचना चाहिए, लेकिन एक कंडीशन है कि रिमाइंडर तो चार बचेगा तो भाई चार हम जोड़ देंगे, लेकिन नंबर सात से भी क्या हो, डिविजिबल हो। अब समझो सात से अगर नंबर डिविजिबल हो तो देखो पहले देख लेते हैं कि छत्तीस सौ को डिवाइड करने पे कितना रिमाइंडर बच रहा है, क्योंकि यहां अगर चार बचेगा ही बचेगा हर केस में रिमाइंडर, तो यहां तीन बच जाना चाहिए। अभी कितना बच रहा है, पैंतीस पूरा पूरा जाएगा, फिर यहाँ पे दस तो तीन, तो यहाँ दो बच रहा है, और हमें बचाना कितना है तीन। तो अगर मैं इसका दो गुना करूंगा, तीन गुना करूंगा तो छह हो जाएगा, चार गुना करूंगा तो आठ रिमाइंडर बचेगा, पांच गुना करूंगा तो दस, और दस में रिमाइंडर तीन बचेगा। मतलब हमें इसका क्या करना पड़ेगा, पांच गुना, पांच गुना कर लेते हैं तो दस हजार आठ, अठारह हजार, अठारह हजार चार, ज्यादा हो गए, नौ चार तेरह, ऑप्शन में भी नहीं है। अठा हमसे पूछा है कि एक्स में हजार के स्थान पर क्या होगा, तो आठ आ रहा है हजार के स्थान पे, देखना पड़ेगा। आठ हजार चार हमारा क्या है नंबर हो सकता था, जो क्या है इन नंबर से पूरा पूरा डिवाइड होता है। सात से डिवाइड करने पे रिमाइंडर जो है वो चार बचता है, क्योंकि ये नंबर सात से पूरा पूरा डिविजिबल है। कैसे देख लो, चालीस यहाँ पचास चौदह, और हजार के स्थान पे कितना आ रहा है यहाँ पे, हजार के स्थान पे तो आठ आ रहा है, तो बी ऑप्शन हमारा क्या है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, सही है फिर। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को क्या है हमें एलसीएम निकालना है, हमें फिर चेक करना है कि सात से, जैसे इसमें सात से डिविजिबल बनाना था तो हमें चेक करना है धीमे धीमे कि हम क्या है, जैसे हमने देखा पहले हमारा रिमाइंडर दो बच रहा है, हमें तो तीन बनाना है, तो दो का कितना गुना करें, पांच गुना करें दस बना, दस से क्या है सात से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर तीन आएगा, और चार यहाँ पे बच ही रहा था तो पूरा पूरा नंबर डिवाइड हो जाता। ठीक है, आगे बढ़ेंगे हम लोग थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की तरफ। क्या बोला है, when a certain number is divided by 65 the remainder छप्पन है। कोई नंबर है उसको हम जब 65 से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर छप्पन है।
When the same number is divided by तेरह, वही नंबर जब तेरह से डिविजिबल होता है तो रिमाइंडर कितना होगा, x होगा। मतलब पहली चीज तो भाई देखो पैंसठ से अगर नंबर डिविजिबल है तो तेरह से भी डिविजिबल होगा। जो नंबर पैंसठ से डिविजिबल है वो तेरह से डिविजिबल, जो पैंसठ के केस में रिमाइंडर आ रहा है वही तेरह के केस में रिमाइंडर आएगा। लेकिन छप्पन तो आ नहीं सकता क्योंकि रिमाइंडर कभी नंबर से बड़ा नहीं हो सकता। तो भाई छप्पन को तेरह से डिवाइड करा लेंगे, तेरह से अगर छप्पन को डिवाइड कराएंगे तो रिमाइंडर चार बच जाएगा क्योंकि बावन तो पूरा पूरा आ जाएगा। तो x हमारा चार हो गया, x हमारा चार हो गया। अब x अगर चार है तो what is the value of ये पूछा है, तो पांच गुणे चार माइनस दो, बीस माइनस दो अठारह, मतलब अंडर रूट अट्ठारह। अंडर रूट अठारह बच्चे बच्चे को पता है कि थ्री रूट टू होता है, ठीक है। तो थ्री रूट टू हमारा क्या है, आ, कौन सा ऑप्शन है, है डी ऑप्शन हमारा क्या है इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता। मजा आई कि नहीं, ठीक है, समझ आ रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर नहीं भी समझ आ रहा है, बहुत सारे लोगों में समझ रहा हूं आपको नहीं समझ आ रहा होगा, तो आपको वीडियो को दोबारा देखना है क्योंकि ये क्रक्स है। ये जो 500-600 क्वेश्चन लगाने से अच्छा है मैंने 50 क्वेश्चन आपको दे दिए। अब आप प्रैक्टिस करो खुद से, कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक उठा लो। यही चीज मैंने स्ट्रैटेजी वीडियो में भी आपको समझाया था कि एट लास्ट जो काम आएगा वो आपकी प्रैक्टिस आएगी। कोई भी आपको ऐसी बातें बताता है कि इतना कर लो उतना, आपको देखना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बुक आपको देखनी है और फिर आप रियलाइज करोगे कि क्लास मेरी देखो, number system के दोनों वीडियो देख लो पचास क्वेश्चन, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक उठा लो। एक भी क्वेश्चन अगर बच जाए तो फिर आप कमेंट करके बताना कि भैया ये क्वेश्चन आपने नहीं कराया, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग <laughs> थर्टी एट नंबर क्वेश्चन की तरफ। अब देखो अभी तक मैंने रिमाइंडर जो कराए वो नॉर्मल थे, नॉर्मल केसेस में। ये कुछ क्वेश्चन होते हैं जहां पावर का हमें रिमाइंडर पूछा जाता है। पावर का रिमाइंडर कैसे पूछा जाता है, जैसे हमें बोल देगा चार की पावर दो सौ तेरह है, इसको हम तीन से डिवाइड करें तो रिमाइंडर कितना आएगा। अब भाई चार, चार की पावर दो सौ तेरह तो हम निकालने से रहे, तो हम क्या करेंगे, चार को पहले देखेंगे, चार को डिवाइड करने पे एक रिमाइंडर आता है तो एक की पावर दो सौ तेरह हो गई, तो हमारा रिमाइंडर क्या होगा, एक के पावर दो सौ तेरह एक ही हो गया, तो एक हमारा आंसर आ जाता। लेकिन क्या हो कि अगर ये नंबर मान लो पाँच हो जाए, ये नंबर मान लो पाँच हो जाता, तब तो फिर दो की पावर दो सौ तेरह हो जाता, तो फिर क्या करें उस केस में जो काम आएगा वो क्या आएगा, मैं आपको समझा देना चाहता हूं। जो प्राइम नंबर है ना, अगर कोई प्राइम नंबर है तो उससे एक कम, उससे एक कम नंबर से क्या है, पावर को हम डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लेंगे और वो सही होगा। कैसे? <coughs> जैसे तीन की पावर इकसठ दो सौ चौरासी ये है, पांच से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आएगा, तो पांच क्या है, एक प्राइम नंबर है, है ना प्राइम नंबर। अब बहुत लोग होंगे उनको ये नहीं पता होगा कि पांच प्राइम नंबर है। भाई ऐसे लोगों के लिए क्या है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ आप लोग पहले बेसिक पे बहुत ज्यादा ध्यान दो, ठीक है। बहुत सारी चीजें मैं नहीं समझाता हूँ, मुझे पता है बहुत सारे ऐसे बच्चे, क्योंकि मैं आ, मिलता रहता हूँ तो मुझे पता है आप लोगों का लेवल क्या है, पर मैं क्या ये चीजें धीरे धीरे ही समझ आएंगी, टाइम लगेगा आपको, ठीक है। तो पांच क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो पांच से कम क्या है, चार। तो चार से पहले हम पावर को रिड्यूस कर लेंगे। अब चार की डिविजिबिलिटी सबको पता है, लास्ट के दो डिजिट, तो आप देख रहे हो कि लास्ट के दो डिजिट तो पूरा पूरा चौरासी तो चार से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। चौरासी अगर चार से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है मतलब ये नंबर को हम तीन की पावर चार लिख सकते हैं, ठीक है। अब तीन की पावर चार लिख लो या तीन की पावर जीरो लिख लो, दोनों केस सही है। हमने नंबर से रिमाइंडर निकाल लिया एक कम से, अब पांच से आप डिवाइड कर लो तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, एक। तो पहले केस में तो हमारा रिमाइंडर एक आ गया, मतलब x की वैल्यू वन आ गई। तो ये चीज ध्यान रखो, कोई भी प्राइम नंबर है उससे एक कम से क्या है पावर को रिड्यूस कर लो। अब बोला है कि y रिमाइंडर बचता है जब चार की पावर छियानबे को छह से डिवाइड करते हैं। अब बोलोगे कि भैया छह जो है वो प्राइम नंबर नहीं है, तो अगर प्राइम नंबर नहीं है जैसे n है तो उसके आप फैक्टर कर लो, जैसे छह है तो फैक्टर हो जाएगा दो और तीन। फिर आपको क्या करना है, नंबर को ऐसे लिख लेना, जैसे इसका रिमाइंडर, इसके फैक्टर हो रहे पी और क्यू, तो यहां पे आ जाएगा one minus one upon P और one minus one upon Q. तो ये पी और क्यू जो इसका मल्टीपल है ये तो कट ही जाता, मतलब हमारा जो आता है वो क्या आता है, नंबर जो आता है पी माइनस वन और क्यू माइनस वन, सीधी सी बात। तो यहाँ पी माइनस वन वन हो गया, क्यू माइनस वन दो हो गया, तो दो हमारा क्या है, छह के केस में क्या है, दो आ जाता। तो दो से पावर को रिड्यूस कर लेंगे, छियानवे को दो से करोगे पूरा पूरा जा रहा है, तो चार की पावर हम दो लिख सकते हैं यहाँ पे, या चार की पावर <coughs> पूरा पूरा दो लिखेंगे तो छह के केस में क्या आ जाएगा, चार। यहां क्या बच रहा था, दो। चार की पावर दो का मतलब सोलह, और सोलह को चार से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर चार आ जाएगा, छह से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर चार आ जाएगा। तो यहाँ क्या है, रिमाइंडर दो आ एक आ रहा था, यहाँ चार आ रहा है, तो दो माइनस चार मतलब माइनस का दो, और माइनस दो ऑप्शन में है, ऑप्शन सी हमारा क्या है, सही हो जाता। ठीक है, समझ आए, नहीं भी समझ आए इग्नोर मारो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पावर अब नहीं पूछा जाता है, बहुत कम पूछा जाता है, पर हो सकता है कुछ केस में आ जाए, इसलिए मैंने आपको समझा दिया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे।
ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सीजीएल का ही आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से आपको बहुत चीजें सीखने को मिलेंगी। जब 200 को धनात्मक पूर्णांक एक से विभाजित किया जाता है तो शेषफल 8 होता है। भाई 200 को हमने डिवाइड किया तो शेषफल हमारा 8 आ गया, ठीक है। x के कितने मान हैं, अब <coughs> समझो जैसे 15 है, मैं कह रहा हूं 15 को डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना आ रहा है 1, इसका मतलब 14 जो है वो पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। रिमाइंडर को अगर हम हटा दें तो वो पूरा पूरा डिवाइड होगा। 200 में 8 हम हटा दे रहे हैं तो बच कितना रहे 192। मतलब जितने भी नंबर होंगे, x की जितने भी वैल्यूज होंगी वो 192 को तो पूरा पूरा डिवाइड कर रही होंगी। कुल मिला के मैं ये कह रहा हूं कि 192 को डिवाइड करने वाले सारे फैक्टर आपको चाहिए होंगे। तो 192 को कौन कौन डिवाइड करता है, या मैं ये कह रहा हूं 192 के नंबर ऑफ फैक्टर निकाल लो। नंबर ऑफ फैक्टर निकालने के लिए क्या है, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दो। तो चार, अब चार में अगर मैं तोड़ू तो तीन बार चार बार चला गया अड़तालीस, तो चार गुणे ये आठ गुणे छह हो जाएगा, तो दो की पावर ये हो गया हमारा कितना छह इंटू थ्री, तो सात सही है ना, ठीक है। तो अब नंबर ऑफ फैक्टर कितने हो जाएंगे, छह से एक ज्यादा सात है और तीन की पावर एक ज्यादा दो, सात दूनी चौदह। तो टोटल एक सौ बानवे को डिवाइड करने वाले नंबर चौदह हैं। अब यहां तो ऑप्शन सात आठ पांच छह दे रखे, क्यों? क्योंकि रिमाइंडर ही आठ बच रहा था। तो मैंने ये सिखाया कि रिमाइंडर कभी नंबर से बड़ा नहीं हो सकता, मतलब नंबर हमेशा रिमाइंडर से बड़ा होगा। तो देखो एक सौ बानवे को एक भी डिवाइड कर रहा था, दो भी कर रहा था, तीन तीन भी कर रहा था, चार भी कर रहा था, पांच नहीं कर रहा था, छह भी कर रहा था, और छह भी कर रहा था, सात नहीं कर रहा था, आठ भी कर रहा था। मतलब ये छह नंबर भी क्या है, एक सौ बानवे को डिवाइड कर रहे थे, पर इन छह नंबर से आठ रिमाइंडर तो आने वाला नहीं था। मतलब इन पूरे फोर्टीन नंबर्स में क्या है, ये छह नंबर क्या है, आठ रिमाइंडर ना ला पाते। तो टोटल आठ नंबर ही ऐसे थे जो क्या है एक सौ बानवे को डिवाइड करते, मतलब दो सौ को डिवाइड करके आठ रिमाइंडर आ सकता है। तो हमारा कितने नंबर पॉसिबल हैं, हमारे आठ नंबर पॉसिबल हैं। <coughs> आठ नंबर हमारे पॉसिबल हैं। आगे बढ़ेंगे।
अब ये भी नंबर ऑफ फैक्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो प्राइम फैक्टराइजेशन सबसे पहले करो। हमसे पूछा है प्राइम फैक्टर कितने होंगे। तीस को लिख सकते हैं पांच गुणे दो गुणे तीन, चौबीस को लिख सकते हैं कितना, आठ गुणे तीन। पहले दो को पकड़ते हैं, दो की पावर पांच यहाँ है, दो की पावर तीन ये और पांच ये पंद्रह, तो पांच और पंद्रह बीस हो गई। तीन की पावर पांच यहाँ है, तीन की पावर पांच यहाँ है, तो तीन की पावर दस हो गया। पांच की पावर पांच यहाँ है, बस। तो अगर हमने एक बार प्राइम फैक्टराइजेशन कर लिया और हमसे पूछा प्राइम फैक्टर्स कितने होंगे, तो जितने पावर होती है प्राइम फैक्टर्स की उनको डायरेक्टली जोड़ दो। तो बीस दस तीस पांच पैंतीस, पैंतीस ऑप्शन में <coughs> बी ऑप्शन था, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाता। यही हमसे पूछा होता कि नंबर ऑफ फैक्टर कितने होंगे, तो नंबर ऑफ फैक्टर हो जाते बीस से एक ज्यादा इक्कीस, दस से एक ज्यादा ग्यारह, पांच से एक ज्यादा छह, मतलब इक्कीस गुणे छाछठ। तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ फैक्टर हो जाते हैं, जबकि हमारे प्राइम फैक्टर की संख्या जो है वो पैंतीस है। ठीक है, बहुत बढ़िया, समझ आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग इकतालीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। ये क्या टाइप है भाई, आठ की पावर टू के, फाइव की पावर टू के के गुणकों में से, मतलब जो फैक्टर्स हैं, अगर के एक विषम मतलब ऑड नंबर है तो कौन कौन से हो सकते हैं। देखो एट की पावर टू के प्लस फाइव की पावर टू के। मैं आपको एक चीज समझा रहा हूं, वैसे बहुत बार मैंने बताई है, एक बार और बता दे रहे हैं कि ए की पावर एन प्लस बी की पावर एन अगर है, या ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन, दो केस बनते हैं, एन ऑड है, एन इवन है, एन ऑड है, एन इवन है, तो क्या है, डेफिनेटली ये जो फैक्टर होता है डिवाइड होता है। अगर एन ऑड है, अगर ये एन ऑड है और ये क्या है, ऑड है और यहां प्लस लगा हुआ है, तो ये क्या है, ए प्लस बी से डिविजिबल होगा। अगर ये इवन है और प्लस लगा है तो किसी से भी डिविजिबल नहीं होगा। अगर यहां माइनस लगा है और ये ऑड है तो फिर ये क्या है, ए माइनस बी से डिविजिबल होगा, और इवन है तो ए प्लस बी से भी डिविजिबल होगा, ए माइनस बी से। अब अपने क्वेश्चन देख लो और बताओ हमें। एट की पावर टू, अब टू के को मैं अलग कर ले रहा हूं क्योंकि के के बारे में हमें बोला है कि के क्या है, ऑड है। तो अब ऑड और प्लस कहाँ है, ऑड और प्लस हमारा ये है कि ये प्लस है और ये ऑड है, तो वो ए प्लस बी से हमेशा डिविजिबल होगा। मतलब ये number eight power two plus five power two से हमेशा डिविजिबल होगा। तो eight power two sixty four, five power two twenty five, which is equal to eighty nine.
मतलब ये एक्सप्रेशन जो हमें दिया था वो 89 से हमेशा डिविजिबल होगा। 89 हमारा कौन सा डी ऑप्शन था, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता, ठीक है। अगर ये देखो, मैं आप सोच रहे होगे कि भैया दो अलग क्यों कर लिया, मान लो के ऑड है ई वन ले लेते तो फिर ये ई वन बन जाता ना। ई वन के केस में अगर प्लस है तो कुछ नहीं होने वाला, तो इससे अच्छा है कि मैंने टू को अंदर ले लिया तो के ऑड हो गया, ऑड हो गया प्लस है तो वो ए प्लस बी से हमेशा डिविजिबल होगा। निकाल लिया, अपना आंसर आ गया। बढ़ेंगे 42 नंबर क्वेश्चन की तरफ। अभी मैंने आपको समझाया, यही बात अप्लाई कर दो। A power n, B power n, n है हमारा क्या ऑड और प्लस दे रखा है तो वो ए प्लस बी से हमेशा डिविजिबल होगा। मतलब ये जो एक्सप्रेशन है वो 127 प्लस सत्तानवे से तो हमेशा डिविजिबल होगा। मतलब ये चार हो जाएगा, ये दो और ये दो, 224 से हमेशा डिविजिबल होगा ये, या 224 के जितने फैक्टर होंगे उनसे भी डिविजिबल होगा। हमसे पूछा है 32 से डिवाइड करने पे रिमाइंडर क्या होगा, तो भाई 32 से अगर मैं इसको डिवाइड करूं ना तो ये पूरा पूरा क्या डिवाइड हो जाएगा, दो दिख रहा है, दो से यहाँ सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, ये सात बार तो पूरा पूरा जा रहा है। अब कोई भी चीज पूरी पूरी जा रही तो रिमाइंडर मतलब उस केस में क्या हो जाता, रिमाइंडर उस केस में जीरो हो जाता, और जीरो अगर हो जाता तो डी ऑप्शन हमारा क्या है इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाता। इसी चीज का मैंने यूज किया है और आपको समझाया है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग एक नए कॉन्सेप्ट की तरफ, यूनिट डिजिट। तो <laughs> यूनिट डिजिट आपके एग्जाम में आएगा, ऐसे ऐसे बड़े बड़े एक्सप्रेशन खतरनाक वाले दिए जाएंगे, डरना नहीं है। इस जगह हो सकता है एक लाख चौसठ हजार लिख दे, एक करोड़ लिख दे, यूनिट डिजिट में फर्क नहीं पड़ने वाला। आप सोच के देखो ना, मैं कह रहा हूं जैसे दस जोड़ रहे और दस लाख जोड़ रहे, जितने भी जीरो हैं कुछ भी हो, यहां पंद्रह जोड़ दिया तो भाई इसको कितना भी जोड़ोगे, इधर कितना भी हो, यहां तो पांच ही रहेगा ना, यहां तो पांच ही रहेगा। हमसे यूनिट डिजिट जब भी पूछता है उस केस में हमें नंबर कितना भी बड़ा हो उससे दिक्कत नहीं होती है। समझो एक चीज ये। दूसरी चीज अब देखो, यूनिट डिजिट का मतलब होता है हम नंबर को, जैसे 89 है तो 89 को 10 से डिवाइड करें तो कितना रिमाइंडर आएगा, 9, और 9 ही यूनिट डिजिट है। 31 है, 10 से डिवाइड करो रिमाइंडर 1, और एक ही यूनिट डिजिट है। मतलब ये दो बातें सेम ही हैं। Unit digit is not different from finding remainder of that number. Remainder निकालने में हमें क्या करना होता है, अगर किसी भी नंबर को 10 से रिमाइंडर पूछा है कि 31 को डिवाइड करने पे 10 से डिवाइड करने पे रिमाइंडर क्या होगा, और ये पूछ ले यूनिट डिजिट क्या होगा, इन दोनों बातों का मतलब सेम है।
तो हमें क्या है, कभी भी पावर दे रखी है तो फिर दिक्कत होगी। अभी यही एक सौ चौसठ, तीन सौ तैतीस, सात सौ सत्ताईस पूछा होता हम झट से कर देते। पावर दे दी तो हम क्या करेंगे, दस से पावर को रिड्यूस कर लेंगे। अब दस की अगर मैं देखूं, अभी मैंने आपको समझाया था फैक्टर दो और पांच होंगे, तो दो से एक कम एक हो गया, पांच से एक कम चार, <coughs> मतलब हम पावर को चार से रिड्यूस करा सकते हैं। इस चार को बस ध्यान रखना, कभी भी यूनिट डिजिट निकालना होगा तो पावर दे रखी तो हम चार से उसको कम कर लेंगे। यूनिट डिजिट जैसे मैंने अभी आपको रिमाइंडर में समझाया कि जो नंबर के साथ वही रिमाइंडर के साथ। यूनिट डिजिट में क्या है, जो नंबर के साथ वही यूनिट डिजिट के साथ। यहां 16 दे रखा, हमसे कोई मतलब नहीं, यहां 33 कोई मतलब नहीं, 72 से कोई मतलब नहीं है, हमें केवल चार से मतलब है। मुझे दिख रहा है कि ये चार है, एक सौ चौसठ दिख ही नहीं रहा। <coughs> 169 को हम चार से क्या है रिड्यूस कर लेंगे। अब चार के लिए लास्ट के दो डिजिट हमें देखने हैं बस। अब पावर भी कुछ भी दे, पावर यहाँ दो तीन सात एक छह नौ है, लेकिन हमें केवल लास्ट के दो डिजिट से मतलब है। सिक्स नाइन, अब अगर हम रिमाइंडर देखें चार से तो अड़सठ पूरा पूरा ये एक हो गया, यहां तीन है सैंतीस से रिमाइंडर एक हो गया, यहां पे चौबीस रिमाइंडर दो हो गया। मतलब इस बात को इतना लिख लिया हमने और इतना हो गया तो आंसर भी आ जाएगा चार तीन सात, और यहां पे कितना बच जाएगा उनचास, मतलब यूनिट डिजिट नौ है <clears throat> मतलब माइनस दो, और माइनस दो बोलो या कितना बोलो आप, माइनस दो बोलो या आप बोलो कितना आठ, दोनों बातें सेम है। और सी ऑप्शन हमारा क्या है <coughs> इस क्वेश्चन के लिए <coughs> बिल्कुल सही हो जाता, सी ऑप्शन हमारा क्या है सही हो जाता। अब इतनी बात अगर समझ आई तो इस क्वेश्चन में तुरंत अप्लाई करो। हमें इस बात से कोई मतलब नहीं, हमें इससे कोई मतलब नहीं, हमें इससे कोई मतलब नहीं। तीन दिख रहा है हमें, यहां पावर देखनी, चौबीस से करोगे तो या तो आप जीरो कर लो या तो आप इसको जीरो कर दो या चार कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सात की पावर यहां दो हो जाएगा, या छह की पावर दो हो जाएगा। यूनिट डिजिट ये एक है, यहां यूनिट डिजिट नौ है, छह की पावर छत्तीस यहां छह है, ये पंद्रह है। अब आप देख लो यहां से कितना बचने वाला है, तो एक में पांच गया कितना हो जाएगा छह, ठीक है छह। यहां कुछ भी लिख लो आप, आप इसको बढ़ा लो <laughs> तो हमारा जो यूनिट डिजिट होगा वो छह होगा। छह मतलब हमारा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही। बी ऑप्शन छह हमारा क्या है सही हो जाएगा, ठीक है। एक मिनट एक मिनट, ये प्लस है ना, यहाँ प्लस साइन बहुत ध्यान रखना है, प्लस। अगर हम ये प्लस करेंगे तो सात माइनस नौ, सात माइनस नौ का मतलब आठ, <coughs> आठ का मतलब डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाता, सही। ठीक है, साइन नहीं गलत करना है, बाकी चीजें आई होप आपको समझ आ गई होगी। आगे बढ़ेंगे हम लोग <clears throat> 45 नंबर क्वेश्चन की तरफ। एमटीएस का आया हुआ क्वेश्चन है। देखो ऐसे बेसिक क्वेश्चन भी हो सकता आ जाए आपके एग्जाम में, ठीक है, इसलिए मैंने आपको करवा दिया कि ऐसे अलग देख के ऐसे एकदम डरना नहीं है, ठीक है, है वो बेसिक सा ही क्वेश्चन। तीन गुना संख्या इस संख्या के एक तिहाई, मतलब किसी संख्या का तीन गुना उसके एक तिहाई से चौबीस अधिक है, और संख्या क्या है, देखो हमसे अगर ऐसा क्वेश्चन है तो एक्स ले लो, ज्यादा दिमाग ही ना लगाओ। तीन गुना उस संख्या के एक तिहाई से, इससे चौबीस, मतलब चौबीस ज्यादा है, बस ये चीज हमें सॉल्व करनी है। तो एट एक्स बाई थ्री हो गया ना, एट एक्स बाई थ्री चौबीस है, एक्स नौ हो गया, एक्स ही तो पूछा था दिस नंबर, हो सकता है आगे हमसे एक्स पावर <laughs> कुछ और पूछ ले, या उस संख्या को अगर सात से डिवाइड करें रिमाइंडर पूछ ले, कुछ भी पूछे, <coughs> पूछने को बहुत सारी चीजें पूछी जा सकती थी, पर ऐसा क्वेश्चन दिखे एक्स ले लो सॉल्व कर दो, ठीक है, ज्यादा परेशान नहीं होना है। आगे बढ़ेंगे हम लोग 46 नंबर क्वेश्चन। तो कुछ मिसलिनियस क्वेश्चन मैंने ले लिए हैं, ये हो सकता है आपको परेशान करे तो डरना नहीं है, ठीक है, समझते हैं क्वेश्चन को कैसे करेंगे सॉल्व। दो नौ छह पांच का उपयोग करके बनाई गई चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के बीच अंतर। संख्या बनाना सीखते हैं। छोटे में जब आप लोग फिफ्थ सिक्स्थ क्लास में थे तो शायद ऐसे क्वेश्चन किया हो आपने। दो नौ छह पांच है, इससे सबसे बड़ी संख्या कैसे बनाएं? सबसे बड़ी संख्या मतलब बनाने का मतलब है सबसे बड़ा डिजिट, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ये हो गया बड़ी डिजिट। और लीस्ट डिजिट क्या होगी? सबसे छोटा डिजिट, उससे फिर बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे। डिफरेंस पूछे या सम पूछे देख लो। हमसे क्या पूछा है, सबसे दोनों का क्या पूछा है, डिफरेंस। डिफरेंस कितना आएगा, यहां से तीन आ जाएगा, तीन यूनिट डिजिट दो ऑप्शन में था, तो यहां पे फिर आठ आ जाएगा, यहां पे कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ये सात आ जाएगा। सत्तर तिरासी, सेवन थाउजेंड एट्टी थ्री, मतलब डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता। एक और हमें स्टेटमेंट को ध्यान देना है, each number used only once. हो सकता है <clears throat> ये चीज ना बोली होती तो सबसे बड़ा डिजिट फिर नाइन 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 होगा भाई, चार डिजिट का हमें बनाना है, हम सबसे बड़ा तो यही बनाएंगे, पर हमसे बोल दिया कि उसको एक ही बार यूज करना है तो हम फिर यूज ही नहीं कर सकते, एक बार हमने यूज कर लिया। अब हम आगे ढूंढेंगे तो ऐसे करके हमने क्या है, सबसे बड़ा नंबर बनाया, सबसे छोटा बनाया, जोड़ डिफरेंस ले लिया। हो सकता है सम पूछता, जोड़ देते। इसी इसी बेस पे एक ये क्वेश्चन है, कि sum of all possible three digit number तीन जीरो सात से तीन डिजिट का नंबर बनाना है और ए हर डिजिट को एक ही बार यूज करना है, तो सम बताना है पॉसिबल कितना हो सकता है। अब आप समझो तिहत्तर क्या है, तीन डिजिट का नंबर है, जीरो सात तीन क्या होगा या जीरो तीन सात क्या होगा। तो आप बोलोगे भैया जीरो का तो कोई मतलब ही नहीं है, तो दो डिजिट का नंबर हो गया। बस यही बात यहां ध्यान रखनी थी। तो हमें क्या है, तीन डिजिट का बनाना है तो जीरो नहीं पहले ले सकते, पहले तीन ले लेंगे तो तीन जीरो सात हो सकता है नंबर, या तीन सात जीरो हो सकता है, या सात जीरो तीन हो सकता है, या सात तीन जीरो हो सकता है। बस क्या और कोई तरीका है? तो और कोई पॉसिबल नंबर नहीं है। हमसे बोला था उनको जोड़ के कितना आएगा, सात तीन दस जीरो आएगा लास्ट में, सात तीन दस एक ग्यारह, और छः चौदह छः बीस एक इक्कीस, इक्कीस सौ दस, इक्कीस सौ दस मतलब डी ऑप्शन हमारा क्या है, सही हो जाता। तो जीरो देख के कंफ्यूज नहीं होना, पता लग रहा है इसमें जीरो सैंतीस भी जोड़ दिया, क्योंकि जीरो सैंतीस is not three digit number. आगे बढ़ेंगे हम लोग 48 नंबर क्वेश्चन की तरफ। क्या दिया है पढ़ेंगे। एक संख्या के वर्ग और उसके घन के व्युत्क्रम का अनुपात दिए दिया, संख्या क्या है। अब देखो संख्या के वर्ग और उसके व्युत्क्रम के घन या घन के व्युत्क्रम बोले तो घन का व्युत्क्रम ये हो जाएगा, उसका रेशियो हमें दे दिया, तो कुल मिला के वो कह क्या रहा है, एक्स पावर फाइव वन दे दिया, मतलब उसका हमने पावर फाइव ही तो दे दिया, उस संख्या का पावर फाइव ही तो दे दिया, और नंबर क्या रहा होगा, तो भाई 243 जो है वो तीन का पांच है पावर, तो ऊपर तो तीन रहने वाला है, ऊपर तीन एक ही ऑप्शन में था, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हमारा सही हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे ही भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। ये बोला ना भाई देखो स्क्वायर और रेशियो लेना है उसके क्यूब के व्युत्क्रम से, तो x power five ratio one, C option हमारा सही हो जाता। ठीक है ना, समझ आया होगा आई होप आपको। नहीं तो हमें क्या है फिर सोलह हजार आठ सौ सात देखना पड़ेगा, सात का पावर फाइव, तो सात से डिवाइड करेंगे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, देखो ये क्वेश्चन जब फर्स्ट टाइम आया था बहुत बच्चे नहीं कर पाए थे, तो हो सकता है आगे कभी रिपीट हो जाए, सीजीएल का ही क्वेश्चन है तो आने के चांस हैं। क्या बोला, तीन फ्रैक्शन है x y z, x y से बड़ा वाई जेड से बड़ा है। When the smallest of them is divided by the greatest, result नौ बटे सोलह है। Smallest of them divided by greatest, रिजल्ट इन नौ बटे सोलह। तो जब z को स्मॉलेस्ट ऑफ एम ग्रेटेस्ट से डिवाइड किया तो नौ बटे सोलह, मतलब z और x को क्या वैल्यू हो गया सोलह। विच एक्सीड्स y by, जो कि y से कितना ज्यादा है, ये y से ज्यादा है कितना, पॉइंट सिक्स टू फाइव। तो हमें y नहीं मिल जाएगा यहां से, नौ बटे सोलह ज्यादा है कितना, पॉइंट सिक्स टू फाइव। अब point six zero six two five को समझते हैं, ये कुछ और नहीं होता, ये एक बटे सोलह ही होता है। जैसे पॉइंट वन टू फाइव होता है एक बटे आठ, ऐसे ही। नहीं समझ आ रहा है, पॉइंट हटाओ, जीरो बढ़ाओ, पच्चीस से काट दो, आ जाएगा। तो ये एक बटे सोलह हो गया। ये अगर हम हटा दे तो y आ जाएगा, तो y आठ बटे सोलह आ जाएगा, मतलब एक बटे दो। तो y हमारा हो गया एक बटे दो, ठीक है, y एक बटे दो आ गया। Value of x plus z पूछा है, अगर हम यहां से y हटा दें, हमें x plus y plus z दे रखा है, y हमें पता चल गया एक बटा दो है, तो यहां से अगर एक बटा दो हटा दे तो हमें x प्लस z पता चल जाएगा। अच्छा ये है क्या, चौबीस तेरह कितना हो गया, चौबीस तेरह हो गया सैंतीस बटे चौबीस, सैंतीस बटे चौबीस, इसमें से एक बटे दो हटा दे, एक बटे दो को हम बारह बटे चौबीस भी लिख सकते हैं, सैंतीस में बारह गया पच्चीस बटे चौबीस, तो x प्लस जेड जो बचा वो पच्चीस बटे चौबीस, और पच्चीस बटे चौबीस मतलब सी ऑप्शन हमारा क्या है, सही हो। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चन भी हमें हो सकता है मिले देखने को, ठीक है, तो हम ऐसे कर लेंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन से देखो, इस क्वेश्चन से आपको और क्लियर होगा। अभी पढ़िए आप। मान लीजिए कि एबीसी भिन्न है, वैसे ही दे दिया, और सी को, दोनों क्वेश्चन सीजीएल के आए हुए हैं, सी को ए से विभाजित किया जाता है तो परिणाम पांच बटे दो है, ये पांच बटे दो आता है, जो बी से सात बटे चार अधिक है, तो हमें बी यहां से पता चल जाएगा, पांच बटे दो बी से सात बटे चार ज्यादा है तो सात बटे चार घटा देते हैं। अब पांच बटे दो यहां चार अगर बनाए तो ये दस बटे चार हम लिख सकते हैं, पांच बटे दो को दस बटे चार भी लिख सकते हैं, सात बटे चार <clears throat> ज्यादा है तो मतलब बी हमारा हो जाएगा यहां से तीन बटे चार, बी हमारा है तीन बटे चार। अब बी अगर तीन बटे चार है तो हमें क्या निकालना है, a plus B plus C दे दिया, लेकिन पूछा क्या है, c माइनस ए। अब यहां कहानी बिगड़ गई, c प्लस ए अगर हमसे पूछा होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि हमें यहां तीनों का सम दे दिया, b हटा देते तो c प्लस ए पता चल जाता, लेकिन उन्होंने c प्लस ए नहीं पूछा, c माइनस ए पूछ लिया। अब c माइनस ए पूछा है तो पहले देखते हैं, देखो पहले तो यहां से b हटाओ तो a प्लस सी कितना आ जाता, b हमारा है तीन बटे चार, ये कितना है, ये बारह ग्यारह तेईस बटे बारह है, तेईस बटे बारह में बी हटा दे, इसको नौ बटे बारह भी लिख सकते तीन बटे चार को, तो नौ बटे बारह हम हटा देते हैं। नौ बटे बारह हटा दिया अगर हमने तो यहां से होगा चौदह बटे बारह। ए प्लस सी जो है वो चौदह बटे बारह है। अच्छा, सी और ए का जो डिवाइड करने पे पांच बटे दो आ रहा है, तो पांच और दो का सम हो गया सात, और ये दो गुना लिखा हुआ है, मतलब मैं यहां से इसको ब्रेक कर सकता था दस बटे बारह में और चार बटे बारह में। ए और सी को मैंने दस बटे बारह और चार बटे बारह में ब्रेक कर दिया। कैसे? क्योंकि हमें दिख रहा है ए सी पांच है और ए दो है, तो सी हमारा कितना दस बटे बारह हो जाएगा और ये हमारा चार बटे बारह हो जाएगा। हमसे डिफरेंस पूछा था तो डिफरेंस छह बटे बारह हो जाता, और छह बटे बारह का मतलब एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता। बहुत बढ़िया question, one of the best question. और लास्ट बट not least के हिसाब से ये यहाँ प्रोवर्ब अच्छी बैठती है। फिफ्टी क्वेश्चन हम लोगों ने निपटाए बहुत अच्छे से वन शॉट सीरीज में। पहले हम लोगों ने ऐसे परसेंटेज किया था। आप लोगों को मैं एक बार <coughs> और समझाना चाहता हूं ये चीज कि वन शॉट सीरीज को आप हल्के में मत लो, ठीक है। आपको मैं जो क्वेश्चंस करा रहा हूं एग्जाम दे के आओगे तब आपको रियलाइज होगा कि भैया यही यही क्वेश्चन आप दिखे थे हमें, ठीक है। नहीं, एग्जाम के बाद मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि जो मैंने क्वेश्चन कराए थे और जो आए हैं क्वेश्चन। number system हम लोगों ने निकाल लिया, परसेंटेज हम लोगों ने निपटा लिया है। इसके बाद हम लोग रेशियो करेंगे सॉल्व, ठीक है। अलजेब्रा हम लोगों ने पहले ही कर लिया था, ठीक है। रेशियो करेंगे, मिक्सचर करेंगे, एलसीएम एचसीएफ अभी पहले मैं करा दूंगा, उसके बाद रेशियो कराऊंगा। ऐसे ही मैं आपको जो जो इंपॉर्टेंट टाइप है, टाइम स्पीड डिस्टेंस, क्योंकि अभी अपने पास एक महीना है, एक महीने से ज्यादा का समय है, तो हम लोग क्या है एक एक टॉपिक वन शॉट सीरीज के थ्रू ऐसे ही कर लेंगे और क्या है उसी बेसिस पे हमारा क्या है एग्जाम अच्छा होगा। मैथ के लिए मैं आपको कह रहा हूं बस वन शॉट सीरीज आप रिवीजन के तौर पे कर लो, कहीं से भी आपने पढ़ा है एक बार रिवीजन आप वन शॉट सीरीज के थ्रू ही करो, ठीक है। बाकी मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद ऑफिसर्स। और आगे जो भी वीडियो होगा एलसीएम एचसीएफ वो देख लेना, रेशियो देख लेना, बाकी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे ऐसे, ठीक है। ओके बाय, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।